कि आदर्स पार्ट विनाव चार अवद इन्वेस्टी पहले एडिंग पड़ेगी विद्याले का नाम दूसरा होगा चात्रा ध्यापक का नाम प्रिस्क प्रकार से दिनाग लिखना होगा कच्छा विशे कालांस अवदी यह आपको जरूरी है लिखना उसके बाद प्रक्रण प्रक्रण में क्या है विश्व बंदुत्वम और समान उदेश पूरवत करता नहीं लिखेंगे आप अपने तरब से अपने मन से लिखेंगे जिससे बताया गया था पहले पार्ट विचना में दूसरे पार्ट विचना में उस प्रिकार से आपको उस पार्ट के बारे में लिखना होगा यह पूरो तोला कोई भी नहीं लिखेगा उसकी बाद city देश में किसा तर भाइ चारे के बारे में जान सकेंगे उसके बाद अगली डूमेंगी सेया पर शॉमागरी आपको लिखना होगा के बारे में सामान निजानकारी रखते हैं प्रस्तावना के प्रस्तावना के प्रस्तावना के बात करते हैं तो उसमें आपको दो कॉलम में आपको छात्रा धापक कतन क्रिया लिखना होगा दूसरे में छात्र कतन क्रिया लिखना होगा हाओ पहला का व्यम कस से से सं attachments हम हम लोग किस देषे निवासी पर आप बाह्रत की या बच्चे जवाब देंगे भारत देशे मोल्या कुट्र सांती कौन कौन से कुट कर्के लोग रहते हैं तसमीन लिख सकते हैं बच्चे का जवाब देंगे समझध धर्मा द्धन भावना भवेत इसका अभी जवाब बच्चे देंगे और लास्ट में चौता प्रस्ण पोचेंगे आप विश्व बंदुत्तम विशेत्व किम जनाती इसका यह समाप समस्यात में प्रस्ण हो जाएगा तिसके बाद आपको अगली एडिंग डालनी होगी उद्देश खतान इसमें कया लिकेंगे चात्रो आज हम लोग विश्व बंदुत्त के बारे में शामान ये अध्यन करेंगे उसके बाद हैं प्रस्तुती करण आदरसी वाचन इसमें लिखेंगे चात्र अध्यापक दौरा शुद्ध वाचन किया जाएगा सभी चात्र क्या करेंगे ध्यान प्रवक सुनेंगे और इसमें जो कटिन वर्ड आएंगे उसको श्यामपट पे लिख लिया जाएगा जिससे सद्ध कर्म आउसरवाद्धी उसके बाद अनुक्रण वाचन आपको उसे में लिखना होगा जिसमें छात्रा द्यापक द्वारा कुछ शात्रों से अनुक्रण वाचन कराए जाएगा और इसका हम लोग जिससे कुछ कटीन वर्ड आएंगे उसको यहां पर ब्लैक द्रिश्यम में चात्या द्यापक द्वारा समझ छात्रों से मौन वाचन जाएगा है कि उसके बाद विचार विश्लेशल के प्रिश्न कुछ होंगे इसमें अप लिक सकते हैं सभी मनेश्यों का हिर्दय कैसा होना चाहिए दुसरा प्रश्णों का सब किसके विना नहीं हो स दुसरा प्राश्न होगा सर्वे जना जनहितम बंदुत्त्रं बिना ना भवती तिसरा यह बंदुत्रं बिना जना कस्टं और भवती चौताओगा वसु धयो कुटुम्बकम केसाम मंत्रम भवती ठीक है इस प्रिकार से आप लास्ट में ग्रेकार दे देंगे ग्रेकार बहुत जरूरी है देना उसमें लिखेंगे बिश्रोबंदुत्व का आर्थ लिखकर सभी छात्रे लाएंगे बिश्रोबंदुत का आर्थ क्या है इसका अर्थ लिखकर साथ लाएंगे उसके बाद आपका ये भी पार्ट होजाना कप्ले हो जाता है आगे मिलते हैं पार्ट होजाना पाच्वे में